भारत माता की भारत माता की केंद्रिय मंत्री मंडल के मेरे सभी साथी गण देश के कोने कोने से यहाँ इस भव्य भवन में पधारे मेरे प्यारे भाई भेन देश के सत्तर से जादा सहरों से जुड़े मेरे सभी साथी अन्य महानुभाव और मेरे परिवार जनो आज भगवान विश्वकर्मा की जैनती है ये दिन हमारे पारंपारी कारीगरों और शिल्प कारों को समर्पित है मैं समस्त देशवासियों को विश्वकर्मा जैनती की अनेख अनेख शुपकामनाय देता हूँ मुझे खुशी है कि आज दिन मुझे देश भर के लाखों विश्वकर्मा साथियों से जुड़ने का आउसर मिला है अब से कुछ देर पहले मेरी अनेकों विश्वकर्मा भाई बेनों से बात भी हुई है और मुझे आहाने में विलम भी इसलिए हुआ कि मैं उनसे जरा बातों करने में लग गया और नीचे जो एक्जिविशन बना है वो भी इतना शांदार है निकलने का मन नहीं करता था और मेरा से आप सबसे भी आगर हैं कि आप जरूर उसको देखें और मुझे बताया गया कि अभी दो तिन दिन और चलने वाला है तो खास करके दिल्ली वाश्यों से मैं जरूर कहूंगा कि वो जरूर देखें साथियों भगवान विश्वकर्मा के आसिरवात से आज प्रधान मंत्री विश्वकर्मा योजना का आरभ हो रहा है हाथ के हुनर से औजारों से परंपरागत रुप से काम करने वाले लाखों परिवारों के लिए पी-एम विश्वकर्मा योजना उमीद की एक नई कीरण बनकर आ रही है मेरे परिवार जनों इस योजना के साथ ही आज देश को इंटर्रेस्टनल एग्जिबेशन सेंटर यशो भुमी यशो भुमी भी मिला है जिस प्रकार का काम यहां हुआ है उसमें मेरे स्रमीक भाईयों और बहनों का मेरे विश्वकर्मा भाईयों बहनों का तप नजर आता है तपस्या नजर आती है मैं आज यशो भुमी को बेश के हर स्रमिक को समर्पित करता हूं हर विश्वकर्मा साथी को समर्पित करता हूं बड़ी संख्या में हमारे विश्वकर्मा साथी भी यशो भुमी के लाभारती होने वाले हैं आज इस कारकम में जो हजारों विश्वकर्मा साथ ही हमारे साथ विडियो के माद्गम से जुड़े हैं उन्हें में विशेश तोर पर ये बताना चाहता हूँ गाउं गाउं में आप जो सामान बनाते हैं जो शिल्प जिस आर्ट का स्रेजन करते हैं उसको दुनिया तक पहुंचाएने का ये बहुत बड़ा वाइबरन्ट सेंटर ससक्त माध्यम बनने वाला है ये आपकी कला आपके कौशल आपकी आर्ट को दुनिया के सामने सोकेस करेगा ये भारत के लोकल प्रोड़क को ग्लोबल बनाने में बहुत बड़ी भूमी का निभाएगा मेरे परिवार जनो हमारे हाँ स्वास्त्रों में कहा गया है यो विश्वम जगतम यो विश्वम जगतम करोथ से से सव विश्वकर्मा अर्थात जो समस्त संसार की रचना या उससे जुड़े निर्मान कारिय को करता है उसे विश्वकर्मा कहते हैं हजारों वर्सों से जो साथी भारत की समर्दी के मूल में रहे हैं वो हमारे विश्वकर्मा ही है जैसे हमारे सरीर में रीड की हड़ी की भुमिका होती है वैसे ही समाज जिवन में इन विश्वकर्मा साथियों की बहुत महत्वपुण भुमिका होती है हमारे विश्वकर्मा साथी उस काम उस हुनर से जुड़े हैं जिनके बिना रोज मरा की जिन्दगी की कलपना भी मुश्किल है आप देखिए हमारी क्रशी व्यवस्था में लोहार के बेना कुछ क्या संभव है नहीं है गाव देहात में जूते बनाने वाले हो बाल काटने वाले हो कपड़े सिलने वाले दरजी हो इनकी एहमियत कभी खत्म नहीं हो सकती फ्रीज के दोर में भी लोग आज मटके और सुराई का पानी पिना पसंद करते हैं दुनिया कितनी भी आगे बढ़ जाएं टेक्नोलोजी कहीं भी पहुंच जाएं लिकिन इनकी भूमी का इनका महत्वा हमेशा रहेगा और इसलिए आज समय की मांग है कि इन विश्वकर्मा साथियों को पहचाना जाएं उनने हर तरह से सपोर्ट किया जाएं सात्यों हमारी सरकार अपने विश्वकर्मा भाई बहनों को और उनका सम्मान बढ़ाने का उनका सामर्थ बढ़ाने और उनकी सम्रुद्धी बढ़ाने के लिए आज सरकार एक सयोगी बनकर के आपके पास आई है अभी सोजना में अठारा अलग-अलग तरह का काम करने वाले विश्व कर्मा साथियों पर फोकस किया गया और शायद ही कोई गाउँ ऐसा होगा कि जहां इस अठारा प्रकार के काम करने वाले लोग नहों इन में लकडी का काम करने वाले कार्पेंटर लकडी के खिलोने बनाने वाले कारिकर लोहे का काम करने वाले लोहार सोने के अभुषन बनाने वाले सुनार मिट्टी का काम करने वाले कुमार मुर्तिया बनाने वाले मुर्तिकार जूते ने मनाने वाले भाई राजमिस्त्री का काम करने वाले लोग, हैर कटिंग करने वाले लोग, कपड़े धुलने वाले लोग, कपड़े सिलने वाले लोग, माला बनाने वाले, फिशिनेट बनाने वाले, नाव बनाने वाले, असे अलग अलग, अलग अलग के तरह तरह के काम करने वाले साध्यों को शामिल किया गया है पीएम विश्वकर्मा योजना पर सरकार अभी 13,000 करोड रुपिये खर्च करने वाली है मेरे परिवार जनो कुछ साल पहले करीब 35 साल हो गए होंगे मैं एक बाद यूरोप में ब्रसल गया था तो महां कुछ समय था तो मुझे वहां के जो मेरे होस से वो एक ज्वैलरी का एक्जिविशन था वो देखने के लिए ले गए तो मैं जिग्यासा से जड़ा पूछ रहा था उनको कि यहां यहां यह चीजों का मार्केट कैसा होता है क्या होता है तो मेरे लिए बड़ा सर्प्राइज था उन्होंने कहां साथ यहां जो मशीन से बनी हुई ज्वैलरी है उसकी डिमांड कम से कम होती है जो हाथ से बनी हुई ज्वैलरी है लोग महंगई से महंगे पैसे दे क करके भी उसको खरीदना पसंद करते हैं आप सभी हाथ से अपने हुनर से जो बारी काम करते हैं दुनिया में उसकी डिमांड बढ़ रही है आज कल हम देखते हैं कि बड़ी-बड़ी कम्पनियां भी अपने प्रोड़क्ट बनाने के लिए अपना काम दूसरी छोटी-छोटी कम्पनियों को देती हैं यह पूरी दुनिया में एक बहुत बड़ा इंडस्री है आउट्सोर्सिंग का काम भी हमारे इनी विश्वकरमा साथियों के पास आए आप बड़ी सप्लाइचेन का हिस्सा बने हम इसके लिए आपको तयार करने की दिशा में आगे बढ़ रहे हैं हम दुनिया की बड़ी-बड़ी कम्पनियां आपके दरवाजे पर आकर के खड़ी रहें आपके दरवाजे पर दस्तक दें बोख्षमतां आपके अंदर लाना चाहते हैं इसलिए ये योजना विश्वकर्मा साथियों को आधुनिक यूग में ले जाने का प्रयास है उनका सामर्थ बढ़ाने का प्रयास है साथियों बदलते हुए इस समय में हमारे विश्वकर्मा भाई बहनों के लिए ट्रेनिंग टेकनोलोजी और टूल्स बहुत ही आवशक है विश्वकर्मा योजना के जरिये आप सब साथियों को सरकार के द्वारा ट्रेनिंग देने पर बहुत जोड दिया गया है ट्रेनिंग के दौरान भी क्योंकि आप रोज मरा की मेहनत करके कमाने खाने वाले लोग है इसलिए ट्रेनिंग दर्म्यान भी आपको हर रोज पान्सो रुपिया भत्ता सरकार की तरप से दिया जाएगा आपको आदुनिक टूल किट के लिए पंदरा हजार रुपिये का टूल किट वाउचर भी मिलेगा आप जो सामान बनाएंगे उसकी ब्रांडिंग और पैकेजिंग से लेकर मार्केटिंग में भी सरकार हर तरह से मदद करेंगे और बड़ले में सरकार आपसे चाहती है कि आप टूल किट उसी दुकान से खरीदे जो जी एस्टी रेजिस्टर है का लाव जारी नहीं चलेगी और दूसरा मेरा आग रहे हैं यह टूल्स मेड इन इंडिया ही होने चाहिए मेरे परिवार जनों अगर आप अपना कारोबार बढ़ाना चाहते हैं तो शुरुवाती पुंजी की दिक्कत ना आए इसका भी ध्यान सरकार ने रखा है इस योजना के तहट विश्व कर्मा साथियों को बिना गैरंटी मांगे जब सब बैंक आपसे गैरंटी ने मांगती है तो आपकी गैरंटी मोदी देता है बिना गैरंटी मांगे तीन लाख रुपिये तक का कर्ज मिलेगा आपका रण मिलेगा और ये भी सुनिशित किया गया है कि इस रण का ब्याज बहुत ही कम रहे सरकार ने प्रावधान ये किया है कि पहली बार में अगर आपने कि ट्रेनिंग हो गई आपने नए टूल ले लिए तो पहली बार आपको एक लाख रुपिये तक का रण मिलेगा और जब आप ये चुका देंगे ताकि पता चलेगा कि काम हो रहा है तो फिर आपको दो लाख रुपिया का रण और उपलब्द होगा मेरे परिवार जनों आज देश में वो सरकार है जो वन्चीतों को वरियता देती है ये हमारी सरकार ही है जो वन डिस्ट्रिक वन प्रोड़क योजना के जरिये हर जिले के विशेश उत्पादों को बढ़ावा दे रही है हमारी सरकार ने ही पहली बार रेडी पट्री ठेले वालों को पी एम स्वन इधी के तहट मदद किये बैंक के दरबाजे उनके लिए खोल दिये है ये हमारी सरकार है जिसने आजादी के बाद पहली बार बंजारा और गुमंत जनजातियों की परवा की है ये हमारी ही सरकार है जिसने आजादी के बाद पहली बार दिव्यांग जनों के लिए हरस्तार हरस्तान पर विशेश सुविधाएं विख्सित की है जिसे कोई नहीं पुस्ता उसके लिए गरीब का ये बेटा मोदी उसका सेवक बनकर आया है सबको सम्मान का जीवन देना सभी तक सुविधा पहुचाना ये मोदी की गारंटी है मेरे परिवार जनों जब टेक्नलोजी और ट्रेडिशन मिलते हैं तो क्या कमाल होता है ये पूरी दुनिया ने G20 क्राप्ट बाजार में भी देखा है जी ट्वेंटी में हिस्सा लेने के लिए जो विदेशी महमान आये थे उनको भी गिप में हमने विश्व कर्मा साथियों के बनाए सामान ही बेंट में दिये लोकल के लिए वोकल का ये समर्पन हम सभी का पूरे देश का दाईत्व है क्यों इसमें ठंडे पड़ गए इसमें ठंडे पड़ गए ना ना मैं करू तो खो ताली बजाते हो आपको कर रेगी बाद आए तो उग्जाते हो अब मुझे बताईए हमारे देश में जो चीजें हमारे कारियर बनाते हैं हमारे लोक बनाते वो दुनिया के बाजार में पहुंचने चाहिए नहीं पहुंचने चाहिए दुनिया के बाजार में पिकनी चाहिए नहीं पिकनी चाहिए तो यह काम पहले लोकल के लिए वोकल बनना पड़ेगा और फिर लोकल को ग्लोबल करना होगा साथियों अब गणेश चतुर्थी धन्तेरत दिपावली सहीत अनेक तोहार आने वाले हैं मैं सभी देशवासियों से लोकल खरिदे का आगर करूंगा और जब मैं लोकल खरिदे की बात करता हूँ तो कुछ लोगों को इतना ही लगता है कि दिवाली के दिए ले ले बस और कुछ ने हर छोटी मोटी चीज कोई भी बड़ा सामान खर दें जिसमें हमारे विश्व कर्मा साथियों की चाप हो भारत की मिट्टी और पसेज़े की महेक हो मेरे वाइब परिवार जनो आज का विश्शित होता हुआ भारत हर छेत्र में अपनी नई पहचान बना रहा है कुछ दिन पहले हमने देखा हैं कि कैसे भारत मंडबब को लेकर दुनिया भर में चर्चा हुई है ये इंटरनेशनल एक्जिबिशन सेंटर यशो भूमी इसी परमपरा को और भव्यता से आगे बढ़ाता है और यशो भूमी का सीधा जिधा थन्देश हैं इस भूमी पर जो भी होगा यश ही यश्प्राप्त होने वाला है ये भविश्य के भारत को सोकेस करने ने का एक शांदार सेंटर बढ़ेगा साथियों भारत के बड़े आर्थिक सामर्थ बड़ी व्यापारिक शक्ति को सोकेस करने के लिए भारत की राजदानी में जैसा सेंटर होना चाहिए ये वो सेंटर है इसमें मल्टी मोडल कनेक्टिविटी और पीएम गती शक्ति के दर्शन एक साथ होते हैं अब देखिए ये एरपोर्ट के पास में है इसको एरपोर्ट से कनेक करने के लिए मेट्रो की सुविधा दी गई है आज यहां मेट्रो स्टेशन का भी उद्गाटन हुआ है इस मेट्रो स्टेशन सीधा इस कॉम्प्लेश से जुड़ा हुआ है इस मेट्रो सुविधा के चलते दिल्ली के अलग हिस्सों से लोग का समय बहुत आसानी से कम समय में यह यहां पहुँच पाएंगे यहां जो लोग आएंगे उनके लिए ठैरने का मनोरंजन का शॉपिंग का टुरियम का पूरा इंतजाम यही इस पूरे इको सिस्टिम में बनाया हुआ है पूरी वबस्ता में बना हुआ है मेरे परिवार जोनों बदलते हुए समय के साथ विकास के रोजगार के नए नए सेक्टर्स भी बनते हैं आज से 50-60 साल पहले कोई इतनी बड़ी IT इंडस्ट्री के बारे में सोज भी नहीं सकता था आज से 30-35 साल पहले सोचल मीडिया भी एक कलपना भरी था अब दुनिया में एक और बड़ा सेक्टर बन रहा है जिसमें भारत के लिए असीम संभावना है यह सेक्टर है कांफरेंस टुरीजम का पूरी दुनिया में कांफरेंस टुरीजम इंडस्टी पचीस लाग करोड से भी जादा है हर साल दुनिया में 32,000 से भी जादा बड़ी एक्जिबिशन लगती है एक्ष्पो होते हैं आप कल्पना कर सकते हैं जिस देश की आबादी 25 करोड होगी लोग वहां भी कर देते हैं यहां तो 140 करोड के आबादी है जो आएगा वो माला माल हो जाएगा बहुत बड़ा मार्केट है कॉन्फरेंस टूरिजम के लिए आने वाले लोग एक सामान्य टूरिस्ट की अपेक्षा कई गुना जादा पैसा खर्च करते हैं इतनी बड़ी इंड़स्ट्री में भारत की हिस्सेदारी सिर्फ एक परसेंट है सिर्फ एक परसेंट हैं की ही अनेकों बड़ी कबडियां हर साल अपने इवेंट्स बहार करना के लिए मजबूर हो जाती है आप कलपना कर सकते हैं कि देश और दुनिया का इतना बड़ा मार्केट हमारे सामने हैं अब आज का नया भारत खुद को कॉन्फरेंस टूरिजम के लिए भी तैयार कर रह है कि और साथियों आप सब जानते हैं कि एडवेंट्र एडवेंचर टूरिजम एडवेंचर टूरिजम वही होगा जहां एडवेंचर के साधन संसाधन हो मेडिकल टूरिजम वही होगा जहां आधुनिक चिकित्सा सुविधाय हो स्पिरिचल टूरिजम वही होगा जहां एटियासिक धार्मिक श्पिरिचल एक्टिविटी हो हेरिटेज decisions भी वही होगा जहां history और हेरिटेज का बहुल्य हो। इसी तरफ conference tourism भी वही होगा जहां events के लिए, meetings के लिए, एक्जिबिशन के लिए जरुरी साधन संसाधन हो। इस लिए भारत मनपम्기도 और यशो भूमी ये ऐसे सेंटर है वो बिल्ली को कान्फरेंस टुरिजम का सबसे बड़ा हब बनाने जा रहे हैं अकेले यशो भूमी सेंटर से ही लाखों युवाओं को रोजगार मिलने की संभावना है यशो भूमी भविश में एक ऐसा स्थान मनेगा जहां दुनिया भर के देशों से लोग इंटरनेशनल कान्फरेंस, मीटिंग्स, एक्जिबिशन्स इन सब के लिए क्यों लगने वाली है आज मैं दुनिया भर के देशों में एक्जिबिशन और इवेंट्स इंडर्स्टी से जुड़े लोगों को हिंदुस्तान में, दिल्ली में, येशो भूमी में विशय इस्तुप से आमंत्रित करता हूँ मैं देश की पूरा पस्तीम उत्तर दख्षेन, हार छेत्र की फिल्म इंडर्स्ट्री, टीवी इंडर्स्ट्री को आमंत्रित करूँगा आप अपने अवार्ड्स हमारव, फिल्म फस्टिवल यहां आयोजीत करिए, फिल्म के पहले शों यहां आयोजीत करिए मैं इंटरनेशनल इवेंट्स, कमपनीज, एक्जिमिशन सेक्टर से जुड़े लोगों को भी भारत मंदपाम और यशो भूमी से जुड़ने को आमंत्रित करता हूँ मेरा परिवार जनो, मुझे विश्वात है भारत मंदपाम और यह यशो भूमी यह भारत के आतिथ्य, भारत की श्रेष्टता और भारत की भव्यता के प्रतीक बनेंगे भारत मंदपाम और यह यशो भूमी दोनों में ही भारतिय संस्कृति और अत्या दुनित सुविधाओं इन दोनों का संगम है आज ये दोनों भंव्य प्रतिश्टान नए भारत की यश्गाथा देश और दुनिया के सामने गा रहे हैं इनमें नए भारत की आकांच्छाओं का प्रतिमिम्ब भी है जो अपने लिए सबसे बहतरीन सुविधाएं चाहता है साथियों मेरे शब्द लिख्ये रखिये भारत अब रुकने वाला नहीं है हमें चलते रहना है नए लक्ष बनाते रहना है और उन्स नए लक्षों को पाकर के ही चैन से बैठना है और ये हम सभी के परिशम और परिशम की प्राकास्टा देश को 2047 में दुनिया के सामने डंकिल की चोड़ पर विक्सित भारत के रूप में खड़ा कर देंगे ये संकल्प ले करके चलता है ये समय हम सभी के लिए जूट जाने का समय है हमारे विश्व कर्मा साथी मेकिन इंडिया की शान है और इंटरनेशनल कंवेंशन सेंटर की इस्तान को दुनिया के सामने सोकेश करने का माध्यम बनेगा एक बार फिर सभी विश्व कर्मा साथियों को ये बहुत बड़ी आशावादी योजना के लिए मैं बहुत बहुत बदाई देता हूँ ये नया सेंटर यश्व भुमी भारत के यश्व का प्रतिक बने दिल्ली की शान को और बढ़ाए इसी मंगल कामना के साथ आप सभी को बहुत बहुत सुपकामना है बहुत बहुत धन्यवाद समस्कार